तो दोस्तों दिल्ली सरकार में COVID-19 वो देखते हैं आदिया ओफिस में काफी भी डोली ती तो COVID-19 की वज़े से जो है दिल्ली सरकार ने जो टो डो सर्विस फिर्से एक्टिबेट कर दिये है जिसका लाव उढ़ाकर आप जो है कोई भी सिर्कारी फार्म ओनलाइन फिल्स करवा से घर बेटें तो दोस्तों चले शुरूर रहते हैं कि दोस्तों मैं टारिकन साइज स्वागत करता हूं अपने यूटूब चैनल साइबर एडवास में कैसे आप सभी यासा करता हूं आप सभी स्वास्त और मत रहते हैं तो दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर बता हूं कि डो टू सर्विस कर इस्तवाल करते हैं आप जो है अपना सेविट डिफेंस का इंडॉल्मेंट कैसे करवा सकते हैं वो भी घर बैटे तो दोस्तों इसके लिए करना क्या होगा आपको की ऑनलाइन एक रिजिस्ट्रे एक डिए वीडियो जोए आपके पास सब्सक्राइब पहले आजये दोस्तों इस में दोस्तेप्स के अंदर आपका जो पॉल्में कप्रीट हुआ है तो दोस्तों आगर आप एस और आप इस नहीं जाना चाहिए तो घर बैटी भी आपके अप्लाई कर सकते हैं उस सर्विस क कर सकते हैं डो तो सर्विस का इस्तमाल कर सकते हैं तो दोसों से के लिए आपको एक औलाने रिश्टेशन करना होगा वो मैं आपको करके दिखांगा लाइप जब आप सकते हैं जुआ है वो आपका पूरा फॉर्म कंप्लीट कर देगा आपके डॉक्यमें चाहते हैं उसके जो आपके आप पास और बिस्कु कम्प्लीट होने चाहिए तो जब आपके घर पार आते हैं आपके ऑजिनल डॉक्मेंट्स जो है वह वेरिफाइ करते हैं और उसकी जो कॉपी है वह एजिया में सब्मेट कर देते हैं और आपको पूरा फॉर्म कम्प्लीट करके आपको रेस्ट दे रहेते हैं और जिसने जिनका भी डॉरेशन होगा उस पॉर्म का उस डॉरेशन के अदर आपके फॉर्म मेरको खुलियर होगा अगर आपके साइड दॉपमेंट्स क्लियर होगे तो आपको जो है आपका सट्टिटिटेट हो जाता है तो चलिए स्टार्ट करते हैं या कंप्यूटर के अंदर डेली गॉर्मेंट की ओफिसियल वेबसाइट खोल लिनी है जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा यह है डेली गॉर्मेंट की ओफिसियल वेबसाइट डेली.gov.in दोस्तों कुछ इस तरीकी का इंटरफेस ओपन हो जाएगा दोस्तों यही है दोर-to-door सर्भी का लिंक इस लिंक के थुरू जो है आप इस पे गॉर्मेंट सर्विसेज कोई भी फ़र्म जो है आपको अगर ऑनलाइन फिल करवाना हो घर बैठें तो आप इस सर्विस का इस लिंक के द्वारा कर सकते हैं तो सिंपली दोस्तों करना क्या आपको कि इस link पे आपको click करना है जैसी आप इस link पे click कर देंगे तो जो है एक नया interface खुल जाएगा registration form का दोस्तर कुछ इस तरीकी का registration form का interface खुल जाएगा यहाँ पर जो है सबसे पहला option आना sign in यहाँ पर जो है आप अपने mobile phone की help से login करेंगे अपना mobile नंबर जो है activated आपके पास उसको यहाँ पर डाल के आपके submit कर देना जैसी आप इसे mobile box पिटिक करके यहाँ पर जो है login पर क्लिक कर देना है submit कर देना है तो दोस्तों जैसी आप यह submit करेंगे तो यहाँ पर कुछ चेस्टरी का interface खुलेगा आपके पास जो है four step के अंदर आपका registration application complete करने का option आ जाएगा यहाँ पर जो है दोस्तों four steps है first जो है service details दोस्तों four steps complete करने के लिए सबसे पहला step is service details, service details को complete करने के लिए आपको जो है सबसे पहले department select करना पड़ेगा तो as a civil defense volunteer अगर आप form fill करवाना चाहते तो सबसे पहले आपको revenue department पर click कर लेना है जैसे आप revenue department click करेंगे यहाँ पर service group का option आ जाएगा तो service group के अंदर भी आपको select पर click करेंगे यहाँ पर option आ जाएगा यहाँ पर revenue department के अंदर जो भी form fill किये जाते हैं तो से related सारे forms आ जाएगे तो आपको select कर लेना है installment as civil defense volunteer और service name के अंदर भी आपको select वाले option पर click करना है जैसे आप select वाले option पर click करेंगे यहाँ पर जो है same वही option आ जाएगा installment as a civil defense volunteer आप जो है यहाँ पर जो है आपको यहाँ पर timing दिखाए जाएगा कि किते दिन के अंदर जो है certificate generate हो जाता civil defense का form सी यहाँ पर जो है 14 days का time जो है आपका दिखादा generation of ARN number आप ARN number generate करने के 14 दिन के अंदर अंदर जो है आपका application सब्मेट हो जाएगा तो यहाँ पर जो है document checklist document checklist इसी लिए कि जो involvement अगर आप civil defense के लिए करना चाहते हैं तो यह यह documents जो है require है तो आपको इन documents के requirement है वो भी original form में आपके पास होने चाहिए अगर आपके पास यह document होंगे जभी आप apply कर सकते हैं तो सबसे पहला option है ID proof ID proof के अंदर जो भी आप जो document यूज करना चाहते हैं आपका voter ID card हो आपका license हो या फिर आपका अधार card हो तो उसका number यहाँ पर fill कर देना है simply और उसके बाद जो है second जो है document date of birth proof applicant जो भी फोर्म जिसके नाम पर fill करना है उसका date of birth proof यहाँ पर उसका number fill कर देना है तो आप अधार card यूज कर सकते हैं date of birth proof के लिए bank card चाहिए या यह certificate या बार certificate यूज कर सकते हैं जो भी आपके बार certificate उसका certificate बार यह ऑँ फिल कर देना है यहां पर तो यहीं हो गई इस proof का number हो जाएगा अब फोर्थ option में दोस्तों हमें आ जाना police verification report is completed तो आपको यहां पर जो है police verification का number डाल देना है अगर complete हो चुका है तो अगर नहीं है complete तो na लिख देना है अगर complete हो चुका है पांच वो जो डॉक्यमेंट मांग रहा है आपको वह है present address प्रूफ present address प्रूफ में जो भी आपका address प्रूफ जो आपका current में देना चाहते हैं चाहे आपका आधार काड ओ चाहे का voter ID काड ओ जो भी document आप as address प्रूफ देना चाहते हैं उसका यहाँ पर नंबर आपको fill कर देन है और present address and permanent address same है तो same document का number जो है आपको permanent address वाले column के अंदर भी same वही document number आपको fill कर देना है और एक जो document required है आपका साथवे number पर वो है आपका passport size photograph तो इसके अंदर 200 आप simply 1234 कोई साथ भी number fill कर सकते हैं क्योंकि इसका कोई number नहीं होता है और एक self declaration form है self declaration form के अंदर भी आपको कोई से भी number fill कर देना है 1,2,3,4,5 और leave a comment के अंदर जो है आप अपनी दब से कोई भी message इसके अंदर fill कर सकते हैं जैसे कि I want to join civil defense as a volunteer तो यह सब लिख के और आपके मन में जो भी आ रहा हो civil defense के related ही आप यहाँ पर comment लिख सकते हैं तो comment लिख के यहाँ पर जो है आपको confirm पर click कर देना जैसे आप confirm पर click कर लेंगे जो हमारा second step है citizen details तो यह वाला details वाला option open हो जाएगा यहाँ पर आपको identity proof के लिए अपना identity proof select कर लेना है list के अंदर से तो यहाँ पर इस देख सकते हैं आप identity type लिखा वाई यहाँ पर जो है list के अंदर से आपके पास मौसर आप्शन है सबसे पहला option है pen card वोटर कार्ट पासपोर्ट ड्राइविंग लाइसेंस आईडी सुट बाइ गॉवर्मेंट राशन कार्ट विप फोटोग्राफ तो जो भी लिस्ट में साब select करना चाहते हैं वो select कर सकते हैं और उसके सामने वाले कॉलम इस वाले कॉलम के अंदर जो है आपको उस certificate का नंबर फिल कर देना है certificate number फिल करने के बाद जो है आपको अपना पूरा प्रॉपर नेम जो है certificate के अंदर वो फिल कर देना है तो दोस्तों जब आप नाम फिल कर लेते हैं उसके बाद जो है आपके पास जो है एड्रस का कॉलम सामने आ जाता है यहां पर एड्रस लाइन वन लाइन टू लाइन ट्री है तो यहां पर जो है आपको अपना complete address गली मकान नमबर गली नमबर ब्लॉक वगेरा जो भी address जिस त apps के अंदर complete कर लेना है अपना area का नाम वगेरा फिल करके पुरा complete address फिल कर लेना है तो दोस्तों जैसी आप अपना address complete कर लेते हैं उसके बाद जो है यहां पर नीचे आपको email id डालने का option आ जाता है तो यहां पर जो है आप अपना एक activated email id भी फिल कर सकते हैं तो यहां पर आपको एक email id फिल करते हैं आपना activated वाला email id फिल कर लें आप अपना यहां पर email id फिल करने के बाद जो है यहां पर आपके पास next option आथा है payment mode payment mode के अंदर जो है आप इस select वाले option पे click जैसी करेंगे यहां पर payment mode जो है open हो जागा यहां पर आप cash के थुरू जब वो सायक तो आपकी choice है किस तरीके से आपको जो है fees पेव करनी है तो यहां पर मैंने cash select कर लिया है और यहां से जो है submit कर दिया है submit करने के बाद जो third step होता है वो है appointment तो यहां पर जो है सबसे उपर calendar open रहता है यहां पर जो है आपको dates मिल जाते हैं जिस जिन भी आप free है सुबह से लेके रात तक का time है यह सबसे best चीज़ इसमें लगी कि आप सुबह भी free हो सकते हैं या रात में अगर late तक भी free हो सकते हैं तो सरकारी काम जो है आपके घर पर आ रहा है और वो भी late night तक तो यहां पर जो है दोसों आप देख सकते है morning के जो आभी fill है इस date के में appointments आभी fill है evening की available है और nights की भी available है जो green dot दिखा रहा है वो है available तो मैं जो है evening का select कर ले रहा हूं आप अपने time के according जो है suitable जो भी time लगे उसे select कर लें जैसे आप select कर लेंगे तो यहां पर जो है आपका daytime select होगे last में जो है review last step है जिसके अंदर जो है आपको जो भी registration के अं add fill की है वो बिल्कुल सही होनी चाहिए अगर कोई गलती हो तो उसे आप edit कर सकते हैं यहां पर जो है आपको fees की details दीखा ही जादी है with service fees के साथ तो यहां पर जो है आपको file submit कर देना है जैसी आप submit file submit कर देंगे तो यहां पर आपकी receipt generate हो जाएगी और appointment date जो है वो fix हो जाए करेंगे आपको call करेंगे और जो भी आपका time है और date है उस date को और उस time के बीच में आपका form fill कर दे जाएगा और आपके documents हो है वो verify करके submit करवा दी जाएगे तो दोस्तों आप को इस receipt का एक print out ले लेना है अगर नहीं भी लेंगे तो भी चलेगा क्योंकि आपके पास जो है और नंबर जेनरेट होके message में आ जाता है तो दोस्तों यह था complete process जिससे कि आप घर बैठे अपना civil defense का involvement जो है अपना घर बैठे करवा सकते हैं तो दोस्तों कैसी लगी information आई होब कि यह जानकारी आपको अच्छी लगी होगी अगर यह जानकारी आपको अच्छी लगी तो इस वीडियो पो जाज़ेदर लाइक और शेयर करते हैं सब्सक्राइब करते हैं और कोई भी कंशीज होना आपको इस वीडियो से लिडिए दि जब तक के लिए जाहिए